दोस्तों, कुछ दिन पहले हमने वीडियो अपलोड किया था कि E Shram Card स्टूडेंट को बनाना चाहिए या नहीं बनाना चाहिए, अगर बनवा लिया है तो उसको फिर क्या करना चाहिए। तो इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि अगर आप E Shram Card बना लिए हैं, अगर आप एक स्टूडेंट हैं और आप पढ़ाई के साथ साथ कोई भी काम नहीं करते हैं और अगर आप E Shram Card बना लिए हैं तो कैसे आप उसको रद्द कर सकते हैं। तो इस वीडियो में आपको सारी जानकारी देने वाला हूं कि अगर आप एक स्टूडेंट हैं और E Shram Card बना लिए हैं और आप कोई भी काम नहीं करते हैं तो आप अपने E Shram Card को कैसे रद्द कर सकते हैं। तो इस वीडियो में पूरी जानकारी देने वाला हूं, तो इस वीडियो में अंत तक बने रहना है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले यहाँ पर हम बात करते हैं कि बहुत सारे लोग ऐसे कन्फ्यूज़न में पड़े हुए हैं कि भाई हम अब स्टूडेंट हैं तो क्या E Shram Card बना सकते हैं या नहीं बना सकते हैं, और अगर हम स्टूडेंट हैं और हम अपना E Shram Card बना लिए हैं और पढ़ाई के साथ साथ हम कोई भी काम नहीं करते हैं तो उसको हम कैसे रद्द कर सकते हैं। और फिर बहुत सारे लोग ये कन्फ्यूज़न में हैं कि हम पढ़ाई के साथ कोई काम करते हैं तो क्या हम अपना E Shram Card बना सकते हैं या नहीं बना सकते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं आप लोग को बता देना चाहता हूं कि E Shram Card उन लोगों के लिए लाया गया है जो असंगठित क्षेत्र में काम करते हैं। जी हाँ दोस्तों, जो लोग असंगठित क्षेत्र में काम करते हैं यानी छोटे मोटे वर्करों के लिए लाया गया है। लेकिन दोस्तों, इसमें साथ साथ ये भी है कि कोई स्टूडेंट भी बना सकता है। अगर कोई स्टूडेंट काम कर रहा है पढ़ाई के साथ साथ तो वो भी बना सकता है। लेकिन फिर भी कुछ ऐसे स्टूडेंट हैं जो लोग काम कर रहे हैं पढ़ाई के साथ भी, फिर भी अपना E Shram Card नहीं बना सकते हैं। तो कौन से स्टूडेंट बना सकते हैं और कौन से स्टूडेंट नहीं बना सकते हैं, और अगर कोई स्टूडेंट बना लिया है लेकिन उस कोई भी काम नहीं करता है तो वो अपना E Shram Card को रद्द कैसे कर सकता है, यानी कि कैंसिल कैसे कर सकता है। क्योंकि आगे फ्यूचर में हो सकता है कि आप कोई नौकरी लेंगे या फिर कोई जॉब में लेते हैं या फिर कोई सरकारी जॉब में भी आपका दिक्कत हो सकता है। तो चलिए अब यहाँ पर सबसे पहले मैं आपको मोबाइल के स्क्रीन पर ले चलते हैं और मैं सबसे पहले मैं आपको दिखाने की कोशिश करूँगा कि NCO code list आपको जानना है। अगर आप NCO code list को अगर आप सही से जान लेंगे तो अगर आपका मन में जो भी कन्फ्यूज़न है, जो भी सवाल है वो आपका दूर हो जाएगा। सबसे पहले NCO code में आपको समझना है कि कौन से लोग E Shram Card बना सकते हैं और कौन से लोग नहीं बना सकते हैं, और अगर कोई बनवा लिया है तो उसका कैसे रद्द होने वाला है, ये भी हम आगे आपको बताने वाले हैं।
तो दोस्तों, ये है E Shram Card की NCO code list. अगर आप जो भी काम करते हैं वो आपका NCO code list में होना चाहिए। अगर आप एक स्टूडेंट हैं और पढ़ाई के साथ साथ कोई भी अगर आप काम करते हैं और NCO code में अगर वो आपका अगर काम मिल जाता है तो आप E Shram Card बनाने के लायक हैं। और अगर आप स्टूडेंट हैं और सिर्फ आप अपना पढ़ाई करते हैं तो उसके लिए E Shram Card बनाने की ज़रूरत नहीं है। तो बहुत सारे ऐसे भी स्टूडेंट हैं जो पढ़ाई के साथ कोई छोटा मोटा जॉब करते हैं या पढ़ाई करते हैं या फिर ट्यूशन क्लासेस चलाते हैं, तो उसके लिए भी E Shram Card बनाने के लायक है, क्योंकि एनसीओ कोड लिस्ट में यहाँ पर मैं आपको लाइव प्रूफ दिखाने वाला हूँ। अगर आप पढ़ाई के साथ कोई छोटे मोटे काम करते हैं या फिर जैसे ट्यूशन क्लासेस करते हैं तो आपके लिए श्रम कार्ड बनाने के योग्य हैं आप, तो उसके लिए आपको इस एनसीओ कोड में आ जाना है। एनसीओ कोड का लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ। Telegram में अगर आप ज्वाइन कीजिएगा Telegram को तो वहाँ से आपको नया एनसीओ कोड लिस्ट मिल जाएगा। तो आप देखकर आप अपना समझ सकते हैं कि हमें E Shram Card बनाना चाहिए या नहीं बनाना चाहिए। तो दोस्तों एनसीओ कोड को यहाँ पर हमने ओपन कर लिया और यहाँ पर बहुत सारा काम दिया हुआ है जो आप देख सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर आ जाता है एग्रीकल्चर। एग्रीकल्चर के अंदर जितने भी सारे काम है यहाँ पर आपको मिल जाता है। जैसे एग्जांपल के लिए यहाँ पर हम ले सकते हैं, देख सकते हैं यहाँ पर field crop and vegetable growers, अगर आप ये काम करते हैं तो ये आपका एनसीओ कोड लिस्ट के अंतर्गत आ रहा है, E Shram Card बना सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर हम इस सब के बारे में बात नहीं करेंगे। जो मेन है यहाँ पर कि जो स्टूडेंट लोग हैं अगर वो काम कर रहे हैं और अपना E Shram Card नहीं बनाए तो अगर वो उसको परेशान है कि वो हमारा एनसीओ कोड लिस्ट में हमारा जो भी मेरा काम है वो हमारा है या नहीं है, तो उसको हम दिखाने की कोशिश करूंगा ताकि आप लोग अगर E Shram Card बनाना चाहते हो तो आप बना सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर नीचे और आएंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर दिया हुआ है कि पेपर प्रोडक्ट्स मशीन ऑपरेटर्स। तो दोस्तों ये भी काम बहुत सारे लोग करते हैं पढ़ाई के साथ साथ छोटे मोटे दुकान में जाकर इस तरीके के काम करते हैं। अगर आपके आप भी कोई काम करते हैं, स्टूडेंट हैं और पढ़ाई के साथ ये सब काम करते हैं, तो बहुत सारे लोग ग्रेजुएशन करने के बाद भी कोई काम करते हैं और अपना ग्रेजुएशन को भी उधर जारी रखता है। तो इस तरह से बड़े छोटे मोटे काम करते हैं जो ज़्यादा ग्रेजुएशन में पहुंच चुके हैं, बीए कर रहे हैं, तो इस तरीके से बहुत सारे पढ़ाई के साथ छोटे मोटे जॉब भी करते हैं। तो उसके लिए यहाँ पर ये, ये लाइक है जो यहाँ पर मैं एग्जाम्पल अभी आपको दिखाए हैं, लेकिन यहाँ पर हम पूरा नीचे करेंगे और नीचे आने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको मिल जाएगा। अगर आप स्टूडेंट हैं और ट्यूशन क्लासेस पढ़ाते हैं तो आपके लिए एनसीओ कोड लिस्ट में आपका काम है जो आप काम करते हैं तो सबसे नीचे आपको आ जाना है। अगर आप एनसीओ कोड को अगर डाउनलोड करते हैं तो आपको सबसे पहले नीचे आ जाना है और आने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको लास्ट में आ जाना है। तो जैसे हमने लास्ट पर आया तो यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पर सबसे लास्ट में आपको मिलेगा। तो यहाँ पर लिखा हुआ है एजुकेशन। एजुकेशन के अंदर कौन कौन से काम है तो आप देख सकते हैं, and other teacher aides, home tutors, coaching centre tutors it is. तो दोस्तों देख सकते हैं अगर आप कोचिंग सेंटर चलाते हैं तो पढ़ाई के साथ तो आप अपना E Shram Card बड़े आसानी से बना सकते हैं। तो इस तरीके से और बहुत सारा काम दिया हुआ है दोस्तों, यहाँ पर आप अपना फाइंड कर सकते हैं। यहाँ पर मैं पूरा बताने की हमें ज़रूरत नहीं है क्योंकि यहाँ पर बहुत सारा काम दिया हुआ है। तो, तो आपको एक बार N C O, N C O code को आपको अच्छी तरह से आपको चेक कर लेना है कि वो आप जो भी काम करते हैं तो आपका है या नहीं है। अगर आपका काम यहाँ फाइंड हो जाएगा तो आप बिल्कुल एलिजिबल हैं E Shram Card बनाने के लिए। तो दोस्तों यहाँ पर बहुत सारा काम दिया हुआ है, तो अगर हम बताना शुरू करेंगे तो काफ़ी लॉन्ग वीडियो हो जाएगा।
तो आप एन सी ओ कोड को डाउनलोड करके आप अपने से फाइंड कर सकते हैं। अगर आपका जो भी काम है, अगर आप एन सी ओ कोड list के अंतर्गत आपका काम आता है तो आप बिल्कुल बना सकते हैं। और अगर आपका नहीं आ रहा है और फिर आप स्टूडेंट हैं और कोई भी काम नहीं करते हैं पढ़ाई के साथ, तो आपके लिए यहाँ पर E Shram Card बनाने की कोई भी ज़रूरत नहीं है दोस्तों, क्योंकि आपके लिए फ़ायदेमंद होगा। अगर आप बनाते हैं तो फिर आगे आप जॉब लगेंगे या फिर आप सरकारी नौकरी लेंगे तो उसमें क्या होता है कि ई पी एफ या पी एफ कटता है, तो उसमें क्या होता है कि आपका प्रॉब्लम हो सकता है, क्योंकि E Shram Card में भी पी एफ नंबर ही होता है, यानी यू एन नंबर ही होता है, तो आपको बनाने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, अगर आप पढ़ाई के साथ कोई काम करते हैं तो आप बिल्कुल बनाने के लिए एलिजिबल हैं। तो दोस्तों एक बार इस एन सी ओ कोड को आपको अच्छी तरह से चेक कर लेना है, तो आपको मालूम हो जाएगा कि हमें E Shram Card बनाना चाहिए या नहीं बनाना चाहिए। अब चलिए दोस्तों हम बात करते हैं कि अब अपना E Shram Card अगर आप बना लिए हैं, कोई भी काम नहीं करते हैं, तो उसको हम कैसे डिलीट कर सकते हैं।
तो दोस्तों इस तरीके से आपको पहले एन सी ओ कोड को देखना है, उसके बाद आपको मालूम हो जाएगा कि हमें E Shram Card बनाना चाहिए या नहीं बनाना चाहिए। तो ये आपका कन्फ्यूजन दूर हो गया होगा। लेकिन दोस्तों जो लोग E Shram Card बना लिए हैं और एन सी ओ कोड list में जो भी काम दिया हुआ है अगर वो आपका नहीं आता है और बाय मिस्टेक्स अगर आप E Shram Card बना लिए हैं और अगर आप एक स्टूडेंट हैं यानी कि कोई भी काम नहीं करते हैं फिर भी E Shram Card बना लिए हैं, तो अगर आप सोच रहे हैं कि कब इसको हम कैंसिल करें, कैसे रद्द करें, तो दोस्तों उसके लिए मैं आपको बता देना चाहता हूं कि अभी E Shram Card की ऑफिशियल वेबसाइट जो है वो अभी इसमें कोई भी ऐसा अपडेट नहीं आया है कि आप अपने E Shram Card को कैंसिल कर सकते हैं। अगर आप मिस्टेक से बना लिए तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। तो हो सकता है कभी फ्यूचर में ऐसा अपडेट आ जाएगा E Shram Card के ऑफिशियल वेबसाइट में कि डिलीट करने का भी ऑप्शन आ सकता है। ये अनुमान लगाया जा रहा है कि E Shram Card में कैंसिल करने के भी ऑप्शन लाया जाएगा और जैसे ही डिलीट का या कैंसिल का ऑप्शन लाया जाएगा वैसे में फिर आप लोग के लिए वीडियो प्रोवाइड करेंगे। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो काफ़ी पसंद आएगा और पसंद आए तो लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। तो चलिए दोस्तों फिर हम ऐसे बहुत ही जल्द नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।